कोरोना काल में छोटी सी लापरवाही कभी भी आफत का सबब बन सकती है। ऐसा ही कुछ उत्तर प्रदेश के हरदोई जिले में हुआ, जहां शनिवार रात एक नर्सिंग होम में कोरोना पेशेंट पॉजिटिव पाए जाने के बाद प्रशासन ने अगले 12 घंटे बीतने के बाद भी पूरे इलाके को हॉट स्पॉट बनाकर सील नहीं किया। लोगों की नर्सिंग होम से लेकर गली में आवाजाही जारी रही। कोविड-19 को लेकर एक विशेष प्रकाशन रखने की सलाह और एक प्रोटोकॉल तय किया गया है, जिसके अनुसार जिस इलाके में कोरोना पॉजिटिव पेशेंट पाया जाता है, उस इलाके को तत्काल हॉट स्पॉट बना के वहां सारी आवाजाही लोगों की रोक दी जाती है। यही नहीं, पूरे इलाके को सैनिटाइज भी कराया जाता है, लेकिन हरदोई जिला प्रशासन कोरोना पॉजिटिव मरीज पेशेंट पाए जाने के बाद कोविड-19 के सारे प्रोटोकॉल को भूल गया। रात से सुबह तक किसी भी प्रकार के प्रोटोकॉल का पालन जिला प्रशासन द्वारा नहीं किया गया। बाद में जब जिला प्रशासन को इस प्रोटोकॉल के पालन की याद दिलाई गई, तब प्रशासन की भी नींद टूटी और आनन फानन में पुलिस से लेकर स्थानीय नगर पालिका और स्वास्थ्य विभाग की टीम मौके पर पहुंची। सैनिटाइजर के साथ साथ पूरे इलाके को हॉट स्पॉट बनाकर सील किया गया और नर्सिंग होम में मेडिकल स्टाफ, मरीज, उनके साथ आए हुए तीमारदार और डॉक्टरों जो लगभग करीब 50 की संख्या में थे, सभी का सैंपल कोरोना टेस्ट के लिए लिया गया है और सभी को नर्सिंग होम में क्वारंटाइन किया गया है।
हाँ, एक नर्सिंग होम में कल बरेली से एक पेशेंट आया था जिसकी दोनों टांगों का ऑपरेशन होना था। बाद में बरेली में उसका सैंपल भी लिया गया था तो उसमें कोरोना पॉजिटिव निकला। यहाँ जिस गली में वो अस्पताल है उसको तीनों तरफ से हम लोग पूरी तरीके से बंद कर रहे हैं। अंदर जितने लोग हैं, तीमारदार या जो पेशेंट हैं या जो डॉक्टर्स हैं, उनकी सैंपलिंग कराई जा रही है नियम पर और तत्काल इसको पूरी तरीके से बंद कर दिया गया है, कोई आवागमन नहीं होगा।
सर लगभग कितने लोग होंगे क्या प्रिकॉशन?
लगभग पचास लोग, पचास लोग।